अगले साल 2017 में भारतिय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो इतिहास रचने जा रहा है इसरो एक साथ 82 सेटेलाइट लॉंच करेगा जिसमें 60 सेटेलाइट अमेरिका के 20 यूरोप और 2 ग्रेट ब्रिटेन के हुँगे मार्श मिशन के प्रोजेक्ट डिरेक्टर एस्क अरुनन ने बताया है कि अगर यहाँ मिशन पूरी तरह काम्याब रहा तो भारत एक बार में सबसे ज्यादा सेटेलाइट लॉंचिंग का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना देगा इस रो एक साथ 82 सेटेलाइट को PSLV रॉकेट के एडवांस वर्जन PSLV XL के जरिये लॉंच करेगा अभी एक साथ सबसे ज्यादा सेटेलाइट लॉंच करने का रिकॉर्ड रूस के नाम है रूस ने 19 जून 2014 को 37 सेटेलाइट लॉंच किये थे जिसके बाद अमेरिका दूसरे नमबर पर है उसने 19 नमबर 2013 को 39 सेटेलाइट लॉंच किये थे सबसे ज़्यादा सेटेलाइट लॉंच करने वालों में इस रो तीसरे नमबर पर है इसने इसी साल 22 जून को एक साथ 20 सेटलाइट लॉंच किये थे जिसमें 13 सेटलाइट अमेरिका के थे वहराल 2017 के जनवरी में 82 सेटलाइट लॉंचिंग मिशन कामयाब हो जाता है तो 25 साल में इसरो का यह दूसरा रिकॉर्ड होगा क्योंकि इससे पहले 2014 में इसरो ने पहली कोशिश में ही मंगल की ओर्बिट में मार्स मंगल यान को भेज कर रिकॉर्ड बनाया था दुनिया की बाकी सेटलाइट लॉंचिंग एजन्सियों के मुकाबले इसरो की लॉंचिंग 10 कुना सस्ती है ऐसे में अगर 82 सेटलाइट लॉंचिंग मिशन कामयाब हो जाता है तो ग्लोबल सेटलाइट मार्केट में भारत की हिस्सेदारी और बढ़ जाएगी देखतरी एटीपी लाइव